परविन हिन्दी में आपका स्वागत है हम आपके लेकर आगा हैं फिर एक अंबॉक्सिंग वीवो टी-थीरी काफी अच्छा फोन ने काफी अच्छा काम किया वीव वाले ने टी-थीरी पे काफी अच्छा है इन्होंने सब कुछ काम किया है कैमरा डिस्प्ले बिल्ड क्वा ते ये जैनन लाएज होती है ् वह झ destroy करते होती है wwhy की वह झां अन लाइन फोन होती है वकी उδ्स चलीये शुरू करते तल्षुस है टेला हमारा था कर का बॉक्स मैंने सबस्रें और मंग वाया हुआ और आप देख सकते हैं ये फिलिपकार से खोलके ही मिला हुआ क्योंकि ऐसी पॉलिसी आ गई है कि आप खोलके ही देंगे उपर लिखा हुआ है T3 5G और इधार बड़ा बड़ा लिखा है वीवो वीवो T3 5G तो हम चलिए अन्बॉक्स करते हैं पहले हम आपको पीछे दिखा देते हैं हाइलाइक्स इसमें क्या-क्या लिखे हुए है आप यह देख सकते हैं और यह manufacturing 24 मार्श में हुआ है मला मार्श 2024 इसी महने हुआ है मैंने फिले सेल में मैंने इसको बुक्क कर दिया था चलिए इसको अन्बॉक्स करते हैं यह रहा हमारा फोन यह रहा EMI number वगारा यह रहा by cover by cover transparent देते हैं चलिए कम से कम देते हैं यह रहा user manual यह रहा data cable A to C type cable है आप यह देख सकते हैं यह देखिए A to C type cable है यह रहा charger चार्जर पकड़ने से ही मालुम पड़ा यह 44 वाट का charger है और यह रहा SIM ejected tool आप यह देख सकते हैं तो आपको सब कुछ सारा content मिल जाता है हम आ जाते हैं अपने device पर यह रहा device वीवो काफी best बनाया हुआ है आप यह देख सकते हैं काफी best है design diamond cut यह फिर से वापी से trend आ रहा है जो realme पहले diamond देते थे और वीवो की फोन भी काफी diamond cut था पर design काफी अच्छा दिख रहा है और य मेन कैमरा एक ही काम का है बाकी दो कैमरा काम का नहीं है यह depth sensor और यह फ्लेकरिंग काउंसर वह हम आपको सब्सक्राइब करके रखेंगे तो हम आपको बताएंगे और यह हाँ single tone flush तो यह काफी best phone है चली हम all review दे देते हैं यह रहा noise cancellation इधर आप बटन से ही मालूम पढ़ सकत और यह side में कुछ भी नहीं है तो यह काफी अच्छा phone दिख रहा है और boxy region है आप यह देखिए boxy region है तो phone काफी अच्छा दिख रहा है चली है यह मैंने चालू कर लिया था क्योंकि यह जब courier by ने देने आया था तो उसको मैंने चालू करके दिखा दीजिए यह नया phone है तो मैंने उसको चालू करके दिखा दिया था तो इसी वज़े से यह phone चालू है और यह काफी अच्छा phone मुझे देख रहा डिस्प्ले प्रॉब्लम है आपको कुछ शिकायद नहीं आई कि आपको लगे गा नहीं कि यह जो है बेजल ज्यादा है लेकिन ठीक है वी वह अगर बेजल और कम कर सकता तो कल देता इसको वेट कर लेते हैं कि इसका वेट कितना है यह देखे 188 ग्राम है और कवर को ले लेंगे 206 ग्राम का है और कवर हटा देंगे तो 188 ग्राम का है तो phone काफी हलका है आप देख सकते हैं फोन में आपको पकड़ेंगे तो काफी हैंडी फोन लगेगा और आपको कोई शिकायत नहीं आएगी और इन डिस्प्ले फिंगर पिन वगारा काफी अच्छा काम करता है बैक कवर चड़ा के दिखा देते हैं यह देखिए बैक कवर बैक कवर भी ट्रान्फरेंड काफी अ इसकी डिस्पले आप देख सकते सेम है आपको कुछ फरर्क नहीं देखेंगे आप एकटम सेम देख सकते कोई भी फरक आपको से वहां तक डिस्पले के साइज में नहीं देखे आप पिछेंके का यह लंबे में है तो आप यह देख सकते हैं और बागी दोनों एक ही प्राइज पर लॉंच हुए हैं यह देख सकते हैं यह 20,000 में जो हैं आपको आट एक्सोटाइस मिलता है, यह 20,000 में आपको जो है, 2000 रुपए आफर अभी भी मिलना है, यह 8256 मिल जाएगा आफर में, चलिए हम इसको साइड में रख देते हैं, और हम इसको भी लेकर आएंगे 317 में, कि आपको कौन सा देखना है, कौन सा नहीं देखना है, वो भी आप आप देखना, चलिए हम इनको साइड में रख देते हैं, आजाते हैं इसकी तरफ, और हम इसको थोड़ा सा सेट अप कर लेते हैं, सेट अप करने के बाद फिर हम आप से मिलते हैं, चलिए हम सेट अप करकर आगए हैं, थोड़ा सा सेट अप कर लिए आपके सामने, बागे आप सब्सक्राइब करके रखेंगे, हम तब देंगे, यह देखिए, हम आ जाते हैं सेटिंग में, चलिए अब आप फोन में चलते हैं, यह अब आप फोन में आ गए हैं, और आप यह देख सकते हैं, 8GB RAM है और प्लस 8GB आप बना सकते हैं, मीडियाटक 7200 का ओक्टाकॉर पुसेटर इंड्रोइड 14 पे आया हुआ है, आप यह देख सकते हैं, 128GB स्टोरेज हैं और यह आपको 15 और 16 दो साल इंड्रोइड और 3 साल सिकोर्टी पैज आपको मिलेंगे इसमें, और हम आपको दिखा देते हैं, इधर आप आजाएंगे, इसमें ये देखे, ये ऐलज्योन डिस्प्ले वगारा लगा सकते हैं, और आप अपने हिसाब से कश्टमाईस कर सकते हैं, लाग機 ये धीम्स पैब भी आप लगा सकते ये वाल पेपर भी आप सकते हैं बाकि आप अपने हिसाब से जो भी आपको डबल टाइप वगारा जो भी आपको लगाना आप अपने हिसाब से अप्टॉमाईze कर सकते हैं और अपको मुझे से फंट वेस 14 काफी अच्छा काम करता है चलिए हम आपको speaker सुना देते हैं यहां आ जाते है speaker में sound कहा है sound यह देखिए sound यह रहा ring यह देखिए यह देखिए इधर से भी आवाज आ रहे है और इधर से भी आवाज आ रहे है earpiece से भी आवाज आ रहे है और इधर से भी आपको दोनो करफ से आवाज मिलेगी, ये रखिए, ये, ये रखिए तो आवाज आपको इधर से भी मिलेगी, और इधर से मिलेगी 70 ओ 30 का आवाज आपको मिलेगी और ये इसमें 200% आ जाता है तो आप 200% भी चलाएंगे तो काफी ज़्याद आवाज आगए पर प्राइस के हिसाब से camera अच्छा लगा है, यह देखिए हम इसको जो regular के तरीके हमेशा click करते हैं, वैसा click कर लेते हैं, यह देखिए, camera मुझे ऐसे काफी अच्छा दिख रहा है, यह देखिए, camera के quality काफी अच्छी है, ऐसे देखेंगे ना, तो काफी अच्छा आपको camera द 10X तक zoom है इसका, उसे ज्यादा नहीं 10X तक है, 10X में भी काफी अच्छी quality काफी अच्छी देता है, आप यह देख सकते हैं, quality काफी अच्छी है, और detail काफी ज्यादा है, detail भी काफी ज्यादा है, 10X में काफी अच्छा camera है, चलिए हम front camera चेक करा देखेंगे, पर यह camera की quality का काफी अच्छा फोटू आता है top menu ने में बी पूरूम में काफी अच्छी है यह दोबार गलती से थोड़ा फटा-फट साइब ही और शटर कितना वाश्ट है आप यह देख सकते हैं इना इन आप को देखा देते हैं आपको देखा देते हैं पर यह यहां पर आपको ऐसा मैं देख रहा हूं इसक्रीन में तो तो आपको जैसे Memphis schon time में देखना पर है नहीं आइसा इसमिंए इसमिंए रीयल में देखेंगे तो आपको कुछ ऐसा ने देखेंगे फोटो इकदम अच्छी quality के है और quality काफी अच्छी बेश्ट है और detail भी काफी अच्छी है detail भी काफी अच्छी है तो camera में जो है काफी अच्छा है हम subscribe करके रखें हम इसका भी camera इसके साथ में टेस्ट करेंगे इसका भी camera test करेंगे, तो कौन सा camera अच्छा रहेगा, कौन सा अच्छा नहीं रहेगा, वो हम आपको वीडियो बताएंगे, सिर्फ आप subscribe करें, और वीडियो पसंद रहें तो like करें, display fingerprint काम देखा लेते हैं, फड़ा फड़ काम करता है, आपको कोई शिकायद नहीं आएगी, इन display fingerprint में, यह देखिए है, तो in display fingerprint भी काफी अच्छा, face log देख लेते हैं, face log भी काफी अच्छा है, आपको face log में भी कोई शिकायद नहीं आएगी, क्योंकि processor 7200, 4 nanometer पे है, सारे 7 लाग का benchmark वगारा आता है, तो इसमें आपको कोई शिकायद नहीं आएगी, काफी अच्छा processor चलेगा, आपको इससे देखेंगे, तो 1 लाग benchmark इसमें ज्यादा है, इस इसमें 7200 का processor है, यह 6 nanometer पे बना हुआ है, और यह 4 nanometer पे बना हुआ है, चलिए करते हैं मुद्दी की बात, मुद्दी की बात यह है, कि फून की quality काफी अच्छी, वीवो ने T-series जो होती है, वो online होती है, और बाकी सीरीज जो होती है, Y-series है, V-series है, बाकी X-series है, कोई 2000 रुपए, अगर आपके पास bank मिल जाएगा, तो 18000 रुपए में, आपको Sony का sensor दे दिया है, in-display fingerprint दे दिया है, camera based quality का दे दिया है, double speaker दे दिया है, जो इस price में जल्दी वीवो में मिलता नहीं है, और display की quality काफी अच्छी है, मुझे काफी अच्छी दिख रही है, तो आप वीडियो आपके लिए बना के देते रहेंगे, पर फिर हाल फिर मैं यह आपको बताऊंगा, वीवो को ब्रैंड के हिसाब से देखा जाए, यह online centric phone है, तो यह काफी best phone है, आप इसको खरी सकते हैं, यह phone और IQ Z9, यह दोनों एक ही phone है, दोनों online पे है, वो Amazon पे है, यह फिलि मिल जाता है, और processor भी काफी अच्छा है इसका, पर इसमें यह दो camera काम के नहीं है, यह बीच वाला camera, main camera जो है, वो काफी अच्छा, Sony का IMX 882 का sensor है इसमें, तो आपको कोई भी शिकायत नहीं आएगी, और quality भी काफी अच्छी है, और इन display fingerprint भी काफी fast है, आपको शिकायत न विए आपकी बना किव देती रहंगे तेम